अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट खबर आ रही दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था और आपको बहुत से लोगों ने मेरे वीडियो को नहीं देखा तो मैं आपको बता देता हूँ। लगभग तिरपन देशों के लिए दोस्तों फ्लाइट तिरपन देशों के लिए दोस्तों वहाँ पे कुवैत हुकूमत की तरफ से, डीसीए की तरफ से वीज़ा को स्टार्ट किया गया है। सभी तरह के वीज़ा को स्टार्ट किया गया, जितनी तरह के कैटेगरी का वीज़ा होता है वो सभी वीज़ा को स्टार्ट किया गया है। जैसे कि सलाहकार, डॉक्टर, इंजीनियर्स, वकील, लोक अभियोजक, विश्वविद्यालय के शिक्षक या फिर या फिर पायलट पायलट और दोस्तों पायलट के प्रबंधक, बिजनेसमैन, राजनीतिक उम्मीदवार। तो दोस्तों इस तरह से बहुत सारे वीज़ा को स्टार्ट किया गया है। और जितनी भी छह गल्फ कंट्रियां हैं, यानी यानी दोस्तों कतर वगैरह, बहरीन, ओमान, सऊदी, दुबई वगैरह सभी देशों की सभी को वीज़ा स्टार्ट कर दिया गया है कुवैत हुकूमत की तरफ से। तो दोस्तों ये बताना चाहूँगा आपको, फिलहाल अभी बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया और फिलीपींस वगैरह के लिए ये नॉर्मल वीज़ा नहीं स्टार्ट किया गया। कुछ ऐसे देशों के लिए स्टार्ट किया गया जो कि कोरोना मुक्त है, यानी दोस्तों जो ग्रीन लिस्ट कंट्री, उन लोगों का ही वीज़ा को स्टार्ट किया गया है। अगली जो अपडेट्स दोस्तों आ रही बताना चाहूंगा साथियों, वहां पे फिंगरप्रिंट के वजह से वहां पे लगभग दो दो सौ सात कर्मचारियों को वहां पे Salary इस महीने की नहीं मिली है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि, कि जिस भी डिपार्टमेंट में यदि आप काम कर रहे हो तो फिंगरप्रिंट का सिस्टम जहां पे भी है तो अपना फिंगरप्रिंट आप सुबह जरूर लगाइएगा, क्योंकि फिंगरप्रिंट जो होता है वो एक तरह का अटेंडेंस का काम करता है। तो फिंगरप्रिंट यदि आप लगाते हो तो मालूम चलता है कि आप उस दिन उपस्थित थे, और फिंगरप्रिंट नहीं लगाते तो मालूम चलता है कि उपस्थित नहीं थे। तो इस तरह से दोस्तों पहले की तरह लापरवाही फिर भी इस बार भी लोग कर रहे थे, जिसके वजह से लगभग दो सौ सात कर्मचारियों को अलग अलग विभाग में, अलग अलग डिपार्टमेंट में काम करने कर्मचारियों को, उन लोग को आने के बावजूद भी, काम करने के बावजूद भी उन लोगों को Salary को नहीं दिया गया, क्योंकि ये बात को पहले कुवैत हुकूमत की तरफ से अनाउंसमेंट कर दिया गया था कि जहां पे भी फिंगरप्रिंट का सिस्टम है आपको फिंगरप्रिंट वहां पे लगाना है। यदि आप नहीं लगाते हो तो आपको फिर वहां पे एब्सेंट माना जाता है, यानी आप नहीं आए हैं ये माना जाता है। तो लगभग दोस्तों दो सौ सात कर्मचारियों को ऐसा वहां पे नुकसान हुआ है। तो यदि आप भी ऐसी जगह कहीं काम कर रहे हो तो फिंगरप्रिंट आप भाई जरूर लगाइए, क्योंकि फिंगरप्रिंट आप नहीं लगाओगे तो फालतू का दोस्तों आपका आना या ना जाना आपके लिए बराबर हो जाएगा। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों वो इंडियन को लेकर आ रही। दोस्तों जैसा कि आपको मैंने हर दिन बताता हूं कि कोई ना कोई इंडियन शख्स की मौत की खबरें हम मुझे मिल ही जाती है। तो दोस्तों फिर से आज के दिन एक खबर आ रही है कि वहां पे एक भारतीय शख्स जो है वो बिल्डिंग में फिसलने के कारण दोस्तों उसकी मौत हो गई है। फिलहाल दोस्तों पांचवी मंजिल से नीचे फिसल गया, फिसलने के बाद उसके मौके पे वो मौत हो गई। फिलहाल अभी बॉडी फॉरेंसिक डिपार्टमेंट जब वहां पहुंची तो वहां पे उसे मृत घोषित कर दिया गया और उसको मौत का कारण बताया गया कि ऊपर से नीचे गिरने के वजह से वहां पे इसकी मौत के कारण बताई गई है।
दोस्तों अगली जो अपडेट आ रही है वो फिलीपींस के लोगों के लिए है। तो साथियों फिलीपींस के लोगों के लिए वहाँ ट्रैवल पॉलिसी को चेंज किया गया है। अपने आप फिलीपींस के ऑफिशियल वेबसाइट पे, एयर फिलीपींस पे जो आपका जो वहाँ पे एयरवेज जो चलता है उसकी वेबसाइट पे जाके आप चेक कर सकते हो, आपको वहाँ से मालूम चल जाएगा और वहाँ पे क्या क्या पॉलिसी को चेंज किया गया वो सारा पॉलिसी आपको मालूम चल जाएगी। तो यदि आपने अभी तक नहीं चेक किया तो जाकर चेक कर लें। दोस्तों यदि कोई भी मन में आपका सवाल आपको उठ रहा हो तो मुझसे इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके मुझसे डायरेक्ट वहां से सवाल कर सकते हो। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर डाला हुआ है, लिंक पे मुझे फॉलो करके मुझसे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो, या किसी तरह की जानकारी कुवैत के बारे में चाहते हो या जॉब के बारे में तो मुझसे आप जानकारी वहां से ले सकते हो। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी, कुछ खबरें थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक।